मायूस मत होना जिंदगी से, मायूस मत होना जिंदगी से, किसी भी वक्त तेरा नाम बन सकता है, किसी भी वक्त तेरा नाम बन सकता है। अगर दिल में हो आग, अगर दिल में हो आग और हौसले हो बुलंद, तो अखबार बेचने वाला भी कलाम बन सकता है, तो अखबार बेचने वाला भी कलाम बन सकता है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ। इसमें हम लोग देखेंगे कि जो UPSSSC PET exam है 2022 का 15 और 16 अक्टूबर को, उससे रिलेटेड सामान्य हिंदी का जो मॉडल पेपर फर्स्ट है उसको लेकर के मैं हाजिर हुआ हूं। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि मैं अब डेली आपको दो प्रैक्टिस सेट सामान्य हिंदी के सुबह शाम डेली प्रैक्टिस सेट मिलेगा और दोपहर में एक जीके का प्रैक्टिस सेट मिलेगा। तो अगर आप वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको सभी प्रैक्टिस सेट कराए जाएंगे और लगभग 50 प्रैक्टिस सेट आप लोगों को एग्जाम तक करा दिए जाएंगे। तो आइए फर्स्ट पेपर स्टार्ट करते हैं, देखते हैं और सॉल्व करके देखते हैं। आप लोग ये भी कमेंट में हमें बताइएगा कि कितने आप लोगों ने 25 में से सॉल्व किए। स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई? देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई? ए ऑप्शन है कैथी, बी पैसाची, सी ब्राह्मी और डी खरोष्ठी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो सी ऑप्शन होगा, ब्राह्मी लिपि से देवनागरी लिपि की उत्पत्ति मानी जाती है। ब्राह्मी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? ए ऑप्शन 9, बी 11, सी 13 और डी 16। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो आप कमेंट करें, और अगर नहीं आ रहा है तो वीडियो के माध्यम से सीखें। तो इसका जो राइट आंसर है वो 11 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। ए ऑप्शन चरस, बी सिंह, सी भनक और डी ओला। तो करेक्ट आंसर जो इसका है वो बी ऑप्शन है, अर्थात सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ए अधीयता, बी अध्यात, सी अधिवेता और डी अध्येता। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? ए ऑप्शन आत, बी प्र और सी त और डी प्रख। तो इसका जो राइट आंसर है वो फ्रा है। एक बात और ध्यान दें यहां पर कि जो उपसर्ग होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के शुरू में लगकर के यानी आरंभ में लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला दें, वे सभी उपसर्ग कहलाते हैं। ठीक इसका विपरीत होता है प्रत्यय। ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में लग करके उसका अर्थ परिवर्तित कर दे वो प्रत्यय कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स क्वेश्चन है कि सच्चिदानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? ए ऑप्शन सच्चिद प्लस आनंद, बी सच्चि प्लस दानंद, सी सत प्लस चिद प्लस आनंद और डी सत प्लस चित्त प्लस आनंद। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो डी ऑप्शन है, सत प्लस चित्त प्लस आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। ए अध्याय, बी अपराध, सी स्थापना, डी स्वदेश। इसमें से जो शब्द स्त्रीलिंग है उसको आप चयन करें। तो देखिए अध्याय हम लोग करते हैं, अपराध किसी के द्वारा किया गया होगा और स्वदेश देश की बात हो रही है, तो यहां पर आप जब प्रयोग करेंगे स्थापना का तो क्या आपका आएगा, ये स्त्रीलिंग वर्ड है। जैसे किसी भी चीज की स्थापना की गई तो की गई हो गया, स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट, सत्य बोलो परंतु कटु सत्य ना बोलो, यह किस प्रकार का वाक्य है? क्या कह रहा है कि सत्य बोलो परंतु कटु सत्य ना बोलो, परंतु शब्द यहां पर आया है, ये परंतु शब्द यानी दोनों सेंटेंस को जोड़ रहा है एक में, तो ये संयुक्त वाक्य यहां पर आपका बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्यांश में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कीजिए, एक शब्द लिखना है आपको। क्वेश्चन क्या है कि जिसके पास कुछ भी ना हो उसे क्या कहेंगे? महादीन कहेंगे या अकिंचन कहेंगे या अभावग्रस्त कहेंगे या दीनहीन। तो इसका जो राइट आंसर है वो अकिंचन है, यानी कुछ नहीं उसके पास तो उसे अकिंचन कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिरंतन का विलोम शब्द कौन सा है? ए नैसर्गिक, बी लौकिक, सी अलौकिक, डी नश्वर। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो नश्वर होगा, चिरंतन का नश्वर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघ का पर्यायवाची क्या है? मेघ का पर्यायवाची क्या है? ए पयोद, बी जलज, सी कोकनद, डी मेंढक। तो देख लीजिए जो इसका राइट आंसर है वो पयोद होगा, क्योंकि जलज ये तो आपका कमल का हो गया, कोकनद भी नहीं है और मेढक तो जानते हैं आप लोग, तो इसका मेघ का जो पर्यायवाची है वो पयोद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश प्रेम में कौन सा समास है? देश प्रेम में कौन सा समास है? ए ऑप्शन द्विगु, बी बहुव्रीहि, सी अव्ययीभाव और डी तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है इसका वो आपका तत्पुरुष समास होगा, डी ऑप्शन के साथ करेक्ट होगा, क्योंकि द्विगु में क्या होता है, पहला पद संख्यावाचक होता है, देश प्रेम में कोई संख्यावाचक पद नहीं है, बहुव्रीहि में किसी तीसरे की प्रधानता होती है, अव्ययभाव में पहला पद जो होता है वो अव्यय होता है और उसी की प्रधानता होती है। तत्पुरुष समास में आपकी जो विभक्ति है वो लोप पाया जाती है, लोप पाया जाता है, जैसे देश प्रेम यानी देश के प्रति प्रेम या देश के लिए प्रेम, तो इसलिए यहां पर तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर मगर करना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? ए, व्यर्थ समय गंवाना, बी, कपट करना, सी, बहाने बनाना, डी, इधर उधर की बात करना। तो इसका जो राइट आंसर है आपका बहाने बनाना। अगर मगर करना सीधा सा अर्थ है कि बहाने बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? पूत कपूत तो क्यों धन संचय, पूत सपूत तो क्यों धन संचय। ए वृत्तानुप्रास, बी छेकानुप्रास, सी लाटानुप्रास और डी अंत्यानुप्रास। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो आपका लाटानुप्रास है। इसमें होता क्या है, जो लास्ट वर्ड होते हैं लाइन जिससे समाप्त होती है वहां पर एक ही जैसे वर्ड आते हैं। जो यहाँ पर लिखा है धन संचय और लास्ट में आया धन संचय, संचय दोनों में लास्ट में आया, इसलिए यहाँ पर लाटानुप्रास है। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर का क्वेश्चन है, देखिए जरा। कह रहा दिए गए प्रश्न में वाक्यांश को ए, बी, सी और डी में विभक्त किया गया है। वाक्य के जिस खंड में अशुद्धि है उसे चिन्हित करें। यदि कोई अशुद्धि ना मिले तो विकल्प डी का चयन करें। देखिए पढ़ते हैं, स्वतंत्रता संग्राम में प्राण गंवाने वाले वीरों के सम्मान में सरकार ने एक दिन के सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है। चूज करिए option A B C D में से कौन सा होगा। तो यहां पर ये पूरा सेंटेंस जो है वो राइट है, अर्थात डी ऑप्शन को हम लोग चूज करेंगे यहां पर कि ये कोई इसमें त्रुटि नहीं है, कोई त्रुटि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। कलाकार की कलाकृति में जनता की आकांक्षाओं का होना चाहिए, क्या होना चाहिए? प्रतिफलन या प्रतिवेदन या दर्पण या प्रतिपालन। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ए होगा कि जनता की आकांक्षाओं का प्रतिफलन होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर का क्वेश्चन है, नीचे दिए गए वाक्यों का उचित क्रम में आपको चयन करना है। देखिए, मनुष्य पांव से चलता है, समुदाय से चलता है, तब उसे जीवन कहते हैं, प्राणों से चलता है, इसका आगे भी दिया हुआ है उसे भी आप लोग प्राणों से चलता है तब उसे यात्रा कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी से इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो सी होगा, व ला फिर फिर र और फिर या आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पीठिका शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है। अभी बात हम लोगों ने की थी उपसर्ग प्रत्यय की, तो पीठिका में पूछा है कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, ई का या आ या इका या का। तो यहां पर जो प्रत्यय है आपका दोस्तों वो इका प्रत्यय लगा है, पीठिका इका प्रत्यय लगा हुआ है।
नेक्स्ट, सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग किया जाएगा? इक या आ या ई या ई। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाना है तो यहां पर हम क्या करेंगे, आ प्रत्यय का प्रयोग करेंगे, यानी सुत है सुता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए साहित्य को प्रभावित करने वाली एवं अपने स्थापना काल से ही विभिन्न भाषाओं के सर्जनात्मक एवं आलोचनात्मक लेखन में देशभक्ति का भाव जगाने वाली संस्था अखिल भारतीय साहित्य परिषद का विधिवत गठन कब हुआ? क्वेश्चन ये है यहां से आपका कि अखिल भारतीय साहित्य परिषद का विधिवत रूप से गठन कब किया गया? ये क्वेश्चन है आपके सामने। ए ऑप्शन 27 अक्टूबर 1966, बी ऑप्शन 27 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ, सी ऑप्शन 27 अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ और डी ऑप्शन 27 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, 27 अक्टूबर 1966 ईस्वी को अखिल भारतीय साहित्य परिषद का विधिवत गठन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कवि को अनुकर्ता किसने कहा है? कवि को अनुकर्ता किसने कहा? ए प्लेटो, बी अरस्तु, सी लोंगिनुस और डी क्रोचे। तो इसका ए आंसर करेक्ट है, प्लेटो को अनुकर्ता कहा गया है। जो कवियों को अनुकर्ता किसने कहा है, सॉरी दोस्तों इस प्रकार होना चाहिए कि कवि को अनुकर्ता किसने कहा है, तो प्लेटो ने कवि को अनुकर्ता कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृत की समय सीमा क्या है? एक ईस्वी से 500 ईस्वी, बी 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी, 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी या 1000 ईस्वी से 1400 ईस्वी। प्राकृत की समय सीमा आपको बतानी है, इसमें क्या होगा? तो राइट आंसर जो है आपका वो बी ऑप्शन है, 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक का समय प्राकृत समय सीमा के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे, यह कैसा वाक्य है? जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे, यह किस प्रकार का वाक्य है? ए संयुक्त वाक्य, बी सरल वाक्य, सी मिश्र वाक्य, डी विधिवाचक। तो ये आपका एक मिश्र वाक्य है, मिश्रित वाक्य है, क्योंकि जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता घर जा चुके थे। नेक्स्ट, किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? तुम ही चले जाओ, मैं कल जयपुर गया था, बात अपने तक ही रखना, शीला तो बीमार है। निपात एक तरीके से कारण है, तो देख लीजिए तुम ही चले जाओ, ही जोर डाला जा रहा है, तुम ही चले जाओ। मैं कल जयपुर गया था, इसमें देखिए कोई भी किसी भी प्रकार का जोर नहीं डाला जा रहा है, तो ये करेक्ट आंसर है आपका। बात अपने तक ही रखना, यहां पे भी जोर डाला जा रहा है बात पे। शीला तो बीमार है, शीला तो बीमार है, यहां पर भी जोर डाला जा रहा है। तो जिसमें जोर नहीं पड़ा है वो है आपका मैं कल जयपुर गया था। सीधा सा आपका जो 24 का आंसर है वो बी ऑप्शन है, मल मैं कल जयपुर गया था। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य का चयन कीजिए। विद्या निवास मिश्र, विद्या निवास मिश्र, विद्या निवास मिश्र, विद्या निवास मिश्र। करेक्ट आंसर आप चूज करिए वर्तनी की दृष्टि से। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो सी ऑप्शन है, विद्या निवास मिश्र। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपको डेली प्रतिदिन दो वीडियो हिंदी के मिलेंगे, सुबह शाम। Thanks for watching.